दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज हम लोग दसवीं कक्षा के गणित से प्रश्नावली ग्यारह दशमलव एक के प्रश्न संख्या तीन को सॉल्व करेंगे। और ये video काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हर साल एग्जाम में से इसमें से प्रश्न आता ही आता है, तो video को अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर video अच्छा लगता है तो video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो आइए video शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या तीन है, पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर भुजाओं वाले एक त्रिभुज की रचना कीजिए और फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं दिए हुए त्रिभुज की संगत भुजाओं की सात बटा पाँच गुनी हो। देखिए, इससे पहले वाले सवाल में क्या था, दो बटा तीन गुनी था। कहने का मतलब है कि इससे पहले वाले सवाल में ऊपर छोटा था और नीचे बड़ा था, लेकिन यहाँ क्या है, ऊपर बड़ा है और नीचे छोटा है। ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। चलिए इसको बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि एक त्रिभुज की रचना करते हैं। कैसे? देखिए, यहाँ भुजा है पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर, तीन भुजा है। तीनों में से कोई भी आप एक भुजा पहले खींच सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लोग क्या करते हैं, जो सबसे बड़ा भुजा है ना उसको पहले खींचते हैं, ठीक है। कितना है, सात सेंटीमीटर का। तो आइए खींच लेते हैं। देखिए यहाँ पे एक भुजा खींच लेते हैं सबसे पहले सात सेंटीमीटर का, ओके। तो देखिए ये हो गया सात सेंटीमीटर, ठीक है। और इसका आप चाहें तो नाम दे दीजिए ना, क्या नाम है इसका, कुछ भी दे दीजिए। देखिए यहाँ हम दे देते हैं बी और यहाँ दे देते हैं सी, ओके। अब क्या करना है, अब पाँच सेंटीमीटर या छः सेंटीमीटर दोनों में से कोई एक खींचना है पहले, ठीक है। तो देखिए यहाँ, यहाँ पे हम लोग खींचेंगे छः सेंटीमीटर का अब, ठीक है, यानी ये हो गया छः सेंटीमीटर, ओके। तो यहाँ पे इसको रखेंगे, ठीक है, और यहाँ छः सेंटीमीटर का एक कट लगा देंगे, ओके, यानी चाप लगा देंगे। इसके बाद क्या है, पाँच सेंटीमीटर, तो आइए नाप लेते हैं। देखिए ये हो गया, यहाँ से इसको छोटा कर देते हैं थोड़ा सा, ये हो गया पाँच सेंटीमीटर का, ठीक है ना। तो यहाँ से पाँच सेंटीमीटर का चाप कर देंगे। फिर इसके बाद इसको मिला देते हैं, मिला दिया, इससे इसको मिला देते हैं, ये मिला दिया, इसका नाम ए दे देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास अब क्या क्या हो गया, देखिए ए हो गया सात सेंटीमीटर का, क्या हो गया सात सेंटीमीटर, ठीक है ना। ए हो गया छः सेंटीमीटर और ए हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। लिख देते हैं यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर। अब क्या करना है, देखिए अब हमें नीचे की तरफ न्यून कोण बनाना है, ठीक है, इस तरीके से, और ऊपर कर लेते हैं इसको। देखिए यहाँ पे न्यून कोण बनाना है, ये न्यून कोण बना दिया, ठीक है। न्यून कोण को कितने भागों में बांटना है, देखिए सबसे <clears throat> बड़ा क्या है सात बटा पाँच, यानी कि सबसे बड़ा क्या है सात है, तो सात बराबर भागों में बांटना है, ठीक है। देखिए इसके लिए हम क्या करते हैं कि इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, ठीक है, इतना कर लेते हैं, चलेगा इतना, है ना। तो देखिए इसको यहाँ से बांटना है, यहाँ पे रखेंगे, ठीक है ना, एक दो तीन चार पाँच, छः और ये छोटा पड़ गया, ठीक है। इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। और ये हो गया यहाँ सात, ठीक है। चलिए इसका नाम दे देते हैं एक्स। क्या नाम दे देते हैं? एक्स नाम दे देते हैं। इसके बाद क्या करना है, इस प्रत्येक बिंदु का भी नाम देना है। तो यहाँ पे बी है तो इसका नाम देते हैं बी वन। क्या देते हैं? बी वन। ये हो जाएगा बी टू, ये हो जाएगा बी थ्री, ये हो जाएगा बी फोर, ये हो जाएगा बी फाइव और ये हो जाएगा बी सिक्स और ये हो जाएगा बी सेवन, ठीक है। अब यहाँ क्या करना है, देखिए यहाँ पे यही एक फंडा समझना आपको है कि इससे पहले वाले सवाल में क्या था, दो बटा तीन गुनी था, ठीक है। तो नीचे वाले से सबसे पहले हम लोग मिलाए थे, मिलाए थे ना। यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे भी सबसे पहले नीचे वाले से ही मिलाना है, यानी कि बी पाँच से सी को मिला देना है, बी पाँच से सी को मिला देना है। ये मिला दिया हमने, मिला दिया। अब क्या करना है, बी सी को थोड़ा बढ़ा लेते हैं आगे, ठीक है ना। इसमें बढ़ाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। इससे पहले वाले सवाल में नहीं बढ़ाए थे, इसके अंदर में ही किए थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको बढ़ाना पड़ेगा। ये हमने बढ़ा दिया, आप चाहे जितना बढ़ा दो कोई दिक्कत नहीं है उससे, है ना। अब है बी पाँच सी के समांतर यहाँ बी सात से एक रेखा खींचना है, इसका नाम यहाँ पे हम कुछ भी दे सकते हैं, ठीक है। तो समांतर रेखा तो आप लोगों को खींचने आता है ना, इससे पहले वाले video में हमने आपको बताया था। देखिए यहाँ से आप छोटा बड़ा करके कोई भी एक चाप खींचेंगे, ओके। अब ठीक इसी से यहाँ पे रखेंगे, ठीक है ना, यहाँ पे रखेंगे, बी सात पे रखेंगे और एक चाप खींचेंगे, ओके। इसके बाद क्या करना है, इसका दूरी नापना है यहाँ से, ठीक है ना। इसके पॉइंट से मतलब नहीं है, ध्यान रखिएगा। यहाँ से एक यहाँ नापेंगे, इतना है, ठीक है ना। तो यहाँ रखेंगे और जो हमें चाप खींचा था उसके पॉइंट पे, और इसको क्या करेंगे, चाप काट के इससे इसको मिला देंगे, मिला दिया। आप इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, डी रख दीजिए, ठीक है ना। अब क्या करना है कि जैसे हमने यहाँ पे समांतर रेखा खींचा है ना, वैसे ही यहाँ से एक समांतर रेखा खींचना है। इसके लिए क्या करेंगे ना, इसको बढ़ा देते हैं थोड़ा सा, ये बढ़ा दिया। अब देखिए यहाँ पे रखेंगे, एक चाप खींचेंगे, फिर इस बिंदु पे रखेंगे, एक चाप खींचेंगे। इसके बाद यहाँ से इसको नापेंगे, ठीक है, इतना है तो इस पॉइंट पे रखेंगे, इसको कट लगाएंगे, ठीक है, और एक रेखा यहाँ से इस तरीके से खींच देंगे, ठीक है। ये जो रेखा हुआ इस रेखा के समांतर, ओके। इसका नाम आप कुछ भी दे दीजिए, ई दे दीजिए। अब फाइनल मेरा रचना बनके तैयार हो चुका है, ठीक है। अब करना बस सिर्फ ये है कि रचना के चरण और औचित्य लिखना है, ठीक है। तो आइए लिख लेते हैं। देखिए रचना के चरण। देखिए कुछ नहीं है, जैसे जैसे हमने बनाया है वैसे वैसे लिख देना है। सबसे पहले हमने क्या किया था, हमने सबसे पहले BC एक रेखाखंड खींचा था जो कितना सेंटीमीटर का था, सात सेंटीमीटर का था, ठीक है। तो सेम ऐसे ही लिख देना है। देखिए सर्वप्रथम BC बराबर सात सेंटीमीटर कॉमा, इसके बाद AB कितना सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और AC पाँच सेंटीमीटर, यही है ना। तो AB बराबर छः सेंटीमीटर और AC बराबर पाँच सेंटीमीटर का एक त्रिभुज बनाया। ओके, पहले स्टेप में तो ये काम किया था। दूसरे स्टेप में हमने क्या किया, दूसरे स्टेप में ये जो BC रेखा है, इस BC रेखा के नीचे की ओर न्यून कोण बनाते हुए BX खींचा, है ना। तो लिखेंगे भुजा BC के नीचे की ओर, नीचे की ओर न्यून कोण बनाते हुए BX खींचा, ठीक है, ये हो गया। तीसरा स्टेप क्या है, B को केंद्र मानकर, किसको केंद्र मानकर, यहाँ B को केंद्र मानकर, ठीक है ना, बराबर बराबर क्या किया हमने, सात चाप काटा है, ठीक है ना। तो लिखेंगे <clears throat> नंबर तीन में B को केंद्र मानकर, B को केंद्र मानकर सात बराबर चाप B बराबर B1 बराबर B2 बराबर B3 बराबर B4 बराबर B5 बराबर B6 बराबर B7 खींचा। ओके, इसके बाद हमने क्या किया, इसके बाद B पाँच से C को मिला दिया। तो लिखेंगे चौथा पॉइंट, B पाँच से C को मिलाया, को मिलाया, फिर देखिए बी पाँच सी के समांतर बी सात डी एक रेखा खींचा, है ना। तो लिखेंगे पांचवा पॉइंट में, फिर बी पाँच सी के समांतर के समांतर बी सात डी बी सी को बढ़ाते हुए को बढ़ाते हुए एक रेखा खींचा, ठीक है। इसके बाद देखिए, इसके बाद क्या हुआ, छठा पॉइंट देख लेते हैं। देखिए छठा पॉइंट में डी पर, देखिए डी पर एसी के समांतर एक रेखा खींचा डी ई, है ना। तो लिखेंगे डी पर एसी के समांतर डी ई खींचा जो बढ़ाए गए ए बी से ई बिंदु पर मिलती है, ठीक है। इस प्रकार से मेरा रचना के चरण कंप्लीट होता है, ठीक है। इसको आप अपनी भाषा में भी थोड़ा बहुत इधर उधर करके लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अब हमें क्या करना है, औचित्य लिखना है। देखिए औचित्य कैसे लिखेंगे, चूँकि डी ई डी ई समांतर है किसके, ए सी के, इसलिए त्रिभुज A B C A B C क्या है, समरूप होंगे किसके, त्रिभुज ई बी डी के, ठीक है। तो लिखेंगे त्रिभुज ई बी डी के, अर्थात देखिए ई बी बटा ए बी, ठीक है ना, ई बी बटा ए बी बराबर बी डी बटा बी सी बराबर, यहाँ आप देख सकते हैं डी ई बटा ए सी, ठीक है ना। तो लिखेंगे डी ई बटा ए सी बराबर क्या हो जाएगा, ए, हमारा सवाल क्या कह रहा था, हमारा सवाल कह रहा था, देखिए आप यहाँ सात बटा पाँच गुनी हो, है ना। तो लिख सकते हैं यहाँ पे बराबर सात बटा पाँच गुनी है, ठीक है ना। यही क्या हो जाएगा, रचना बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है। ये जो रचना है इसको आप लोग पेंसिल से बनाएंगे, ठीक। आ, मैंने यहाँ पेन का इस्तेमाल इसलिए किया था ताकि आप लोगों को साफ-साफ दिखाई दे और आप लोग अच्छे से समझ सकें, ठीक है। अगर आप पेन का इस्तेमाल करते हैं तो आपका नंबर भी कट सकता है, इसलिए हर हाल में इसको क्या करना है कि पेंसिल से ही बनाना है, एकदम गांठ बांध लेना है आप लोगों को, ओके। चलिए फिर मिलते हैं एक और video में, तब तक के लिए जय हिंद।